आज हम आपको क्रिस्मस के लिए केक डेकुरेशन टैने से खाने जा रहे हैं उसके लिए हम ग्राइड नाइफ से स्पॉंज को पहले ऐसे काटेंगे दीरे-दीरे जहां रखें सारी सतर सीमी थो हम केक को पल्टा कर इस सतर को भी काट लेंगे और केक के साइड से भी इस सता को निकाल लेंगे केक के उपर से इतनी मोटी लेयर काटेंगे इससे उठाकर हम साइड में लग देंगे इसमें साम एक और लेयर निकालेंगे शुगर से तब बनानी के लिए एक बॉल में शुगर और थोड़ा पानी मिलाएंगे और इसको चम्मच की साइदा से मिस्टाना शुरू करेंगे हमें जब तक मिस्टाना जब तक की फूरी शप्तर पिक अलना जाए हमारा शुगर सिर्फ तयार है अब इसमें हम कुछ बूंदे वनीला ऐसेंस जालेंगे अब हमने केक की लिए इसकाट लिए अब हम सिखाएंगे केक पर आइसिंग कैसे बते हैं पहले हमने जो सुगर शिरफ बनाया है वो केक के एक लेयर पर डालेंगे ताकि केक फ्लफी हो और सॉप्त है अब हम पाइपिंग बैग में जो तीन डालेंगे अब हम लेयर पर विप क्रीम को स्प्रेड करेंगे अब हम दूसरी लेयर लेंगे और इस पर रग देंगे अब हम वापिस सुगर शिरफ इस पर डालेंगे अब हम वापिस सुगर शिरफ इस पर डालेंगे अब हम लास लेयर लिखेंगे अब हम इस पर आइसिंग करेंगे अब हम ठोड़ा बरम पानी रहेंगे थाकि उसको फनिशिग कर इंगी अब हम साइड में भी आइसिंग करेंगे अब अब वापर पालेट बरम पानी ब डालेगे वापिसमें फनिशिग आईगी हम पर सब्सक्राइब फWWट इसके लिए अब नी कि ठोड़ासा क्रिम लगा लेंगे अब हम ने सब्सक्राइब कर लिये अब इसको करने बोर्ड पर बे शेफ्ट कर गया अब इसकी हम डेकोरेशन स्टार्ट करते हैं, उसके लिए हम लेंगे कोकोनट, यह डेसिकेटेट कोकोनट है, जो कि एजीली अविलेबल है मार्केट में, उसके अंदर थोड़ा ग्रीन कलर डालेंगे, फ्लोबर डालेंगे, अब हम यह डेसिकेटेट कोकोनट को पूरे केक इसिंगे अब हमने डेसिकेटेट कोकोनट डाल दिया है, अब हम दूसरे डेकोरेशन स्टार्ट के जिसके लिए हमें रिक्वायर्ड है कोन, इस एजीली अविलेवन मार्केट, और ठोड़ी विप प्रीम लेंगे, और इसे हमने अग्रीन कलर मिला देगे, अब हम दूसरे डेकोरेश जिसके हम बनाएंगे क्रिस्मिस फ्री, उसके लिए हमें चाहिए ग्रीन कलर की विप क्रीम और कोन, इस पर डेकोरेशन रहना स्टार्ट है, अब हम इसको के उटर लगा देगे, अब हम इसके आगे का डेकोरेशन पॉंडेंट से करेंगे, जो मार्शमेलो और आइसन शुगर को मिला के बनता है, और मार्केट में इसली अवेलेबल है, इसके लिए हम वाइट पॉंडेंट नेंगे थोड़ा, और थोड़े पॉंडेंट में रैड कलर मिक्स करेंगे, अब हम इस पॉंडेंट से एक कप बनाएंगे, और इस पर फिट करेंगे, छोटी छोटी गिल्ट्च्वी बनाएंगे, अब हम अपने स्नॉमैन की आईस के लिए चॉकलेट चिप्स का यूज़ करेंगे, अपने स्नॉमैन को केक पर पलेस करेंगे, हमने पॉंडेंट से गिफ और स्नोमेन बनाके इस तरह से लगा दिये हैं आप अपने हिसाब से इध्जस्टर सकते हैं और डेकोरेशन करने के लिए हमें आप एक चारी लगाएंगे और कुछ टूटी-खूटी का इस्तिमाल करेंगे अब हम एक पाइपिंग बैग में वाइट वेफ प्रीम लेंगे अब चाहे तो इसमे एक नोजल लगा सकते जैसे की हमने लगा लिए इस तरह से केक का डेकोरेशन करने स्टार्ट करेंगे अब आप लास्ट में किसी भी चीज से गांडिश कर सकते हैं जैसे चॉकलेट चिप्स इसी तरह हमने इस केक की भी आइसिंग कर लिए ये किक बहुत सिंपल है और हम घर में कभी भी बना सकते हैं इसके लिए हम चॉकलेट स्टिक्स लेंगे और इस तरह लगाना शुरू करेंगे इस तरह हमने स्टिक्स से केक को कवर कर लिया है और इसे हम जोड़े रखने के लिए यहां पर पाइपिंग बैक से क्रीम डाल रहे हैं और इसके सर्कल में एक टार देशा बनाएंगे इसे नहीं से करेंगे और साइड में जैम्स भी लगाते जाएंगे स्प्रेंगल करना स्टार करेंगे और यह नोगा आप घर पर इजी लिए बना सकते हैं पहले आपको 50 ग्राम शुगर को मेरिट कर लेना है फिर उसके अंदर आपको काजू डाल देना आपको को क्या अपको करें आपको का ग्लाप करेंगे आपको करेंगे आपकोिए